दोस्तों बिग बॉस की लेटेस्ट एपिसोड में देखा गया है कि अंकिता विकी के स्पेशल सर्विसेस को लेकर घर में एक बार फिर से बवाल मचा है जिसमें की मुनवर फारुकी ने ये डिसीजन लिया है कि अब अंकिता को स्पेशल सर्विसेस नहीं मिलेंगे लेकिन व और आई दिन अपने reaction देती हुई नजर आती है जिस पर अब कामय पंजाबी ने बिग बॉस और बिग बॉस के पहले captain बने मुनवर फारुकी के game पर कई सवाल उठाए हैं वैल इस पर कामय का पहला tweet ये है कि मैं agree करती हूँ इस बास से कि घर के अंदर ऐसी treatment मिलना ये show का concept नहीं है और अब जब दे ही दिया है तो ये सब drama क्यों बिग बॉस अभी ये सारी question किसी महमान से, doctor से या outsider से पूछना बहुत ही normal और common है बहुत ही बुरा game बिग बॉस वैल कामया ने इस पर आगे लिखा है कि मुनवर फस गया बिग बॉस के जाल में उन्होंने वही किया जो बिग बॉस चाहते थे करना तो मुनवर भी यही चाहता था पर पता नहीं क्यों उसने अपना time waste किया रिंकू और अंकिता से पूछ के की अब क्या करूं and all अगर वो अकेले में बात कर लेते तो for sure बड़े बन जाते वहीं घर के अंदर जब अंकिता पर सवाल उठ रहे थे कि आपने fanbase पर question पूछे थे जिस पर कामया ने tweet कर लिखा है कि बिग बॉस का fanbase बहुत बड़ा है that was the line well यहां कामया ने अंकिता का support करते हुए उनकी बात को clear कर दी है वहीं इस पर आगे कामया का कहना है कि यह unfair है दूसरे contestants के लिए हाँ यह तो unfair है लेकिन contestants जिनको यह सारी सुविधाय मिल रही है क्या यह उनकी गलती है नहीं क्यूंकि यह contestants की condition है और यह उनकी demand है जो कि उन्होंने maker से की थी show के part बनने से पहले और वही show के makers ने भी इसमे हामी बड़ी थी बाकियों को भी मांग लेना चाहिए था या तो मिल जाता नहीं तो बाहर का दर्वाजा दिखा दिया जाता वेल नो डाउट यहाँ पर कामया पंजाबी ने पहले की तरह ही अंकीता और विकी का जमकर सपोर्ट किया है और सीधा निशाना दाग दिया है बिग बॉस पर और मुनवर पर वेल आपको क्या लगता है मुनवर ने सही डिसीजन लिया है या नहीं आपका इन सब चीजों को लेकर क्या है कहना हमें कॉमें सेक्षन में जरूर बताना साती ऐसी टीवी और बॉलिवुड से जुरी तमाम खबरे जानने के लिया आजी फिल्मे बीट को सब्सक्राइब करें और अगर आप हमारी ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वहाँ पर भी हमें पॉलो करना बिलकुल न भूले